studio में बिगिनर हैं और अभी आप कोडिंग करना सीख रहे हैं तो जहाँ तक मैं समझता हूँ सबसे पहले अगर कोई अपना एप्लीकेशन बनाता है, मतलब ज़्यादातर मोस्टली 65% कह लीजिए कि वो ज़्यादातर एप्लीकेशन में सबसे पहला प्रोजेक्ट वो लोग वेब व्यू का ही लेते हैं। मतलब मैंने भी जब स्टार्ट किया था तो सबसे पहले मैंने एक वेब व्यू एप्लीकेशन बनाया था और अभी इस वीडियो में जो मैं आपको वेब व्यू एप्लीकेशन दिखा रहा हूँ, इन जस्ट फाइव मिनट आप एक बहुत ही professional webview एप्लीकेशन बनाना सीख जाएंगे, जिसका source code भी मैं आपको लास्ट में दूंगा। पर सबसे पहले आप देख लीजिए कि एप्लीकेशन दिखेगा कैसा। एक्चुअली ये मेरी वेबसाइट है, ये देख लीजिए, इसमें हमने स्वाइप Refresh का बटन डाला हुआ है और एक्चुअली ये Navigation Bar मेरे वेबसाइट के अंदर ही दिया हुआ है। प्लस इसके अंदर हमने एक जो एक्स्ट्रा फंक्शन डाला हुआ है वो ये है कि दोस्तों क्या होता है कि जब भी एक webview एप्लीकेशन आप बनाते हो, ठीक है, एक मिनट में वापस इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। जब भी आप एक webview एप्लीकेशन बनाते हो तो होता क्या है कि आ, मतलब उसके अंदर सिर्फ आप एक लिंक पेस्ट करते हो और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा back बटन डाल पाओगे। पर एक नॉर्मल अगर स्टार्ट आप बिगनर हो तो स्टार्टिंग में आप सिर्फ एक लिंक ही पेस्ट कर पाओगे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाओगे। लेकिन ये जो एप्लीकेशन का source code मैं आपको दूंगा, इसके अंदर आप लिंक तो पेस्ट कर ही पाओगे, मतलब जिस भी वेबसाइट को आप एप्लीकेशन में कन्वर्ट करना चाहते हो वो तो आप कर ही पाओगे। उसके साथ साथ भविष्य में अगर आपको उस लिंक को चेंज करना हो, मेरे कहने का मतलब ये है कि उस लिंक को अगर आपको वैसे अगर नॉर्मल आप बनाओगे तो चेंज करने के लिए आपको वापस से कोडिंग करनी पड़ेगी एंड उसको अपडेट करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे हमने फायरबेस यूज़ किया हुआ है, Firebse Cloud Storage यूज़ किया हुआ है, जिसकी मदद से हम लोग लिंक कभी भी चेंज कर सकते हैं। जो इस जो इस वेबव्यू के अंदर आप लिंक देख रहे हैं, ये लिंक आप कभी भी चेंज कर पाएंगे। ये मैं वीडियो में कंप्लीट आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद में इसके अंदर हमने Refresh बटन डाला हुआ है और Progress Bar आप देख ही रहोगे, जब ये एप्लीकेशन ये जो ओपन हुआ उसके उसके पहले प्रोग्रेस डायलॉग था, यहाँ पे ऊपर हमने Progress Bar डाला हुआ है ताकि लोड हो तो पता चले। उसके बाद अगर आप किसी पेज पे क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद देखिए ऊपर वो loading का बटन डाला हुआ है एंड यहाँ पे back बटन भी डाला हुआ है। अगर कोई बंदा back बटन पे क्लिक करेगा तो वापस वो उस पेज पे आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें हमने काफ़ी feature's डाले हुए हैं, प्लस Admob का इंटीग्रेशन भी है, ठीक है। वैसे इसके अंदर ये जो आपको मैं source code प्रोवाइड करूंगा उसके अंदर Admob इंटीग्रेशन नहीं रहेगा। अगर आपको Admob integration, splash screen, splash screen का मतलब ये होता है कि एप्लीकेशन जब ओपन होता है तो कोई भी एप्लीकेशन ओपन होता है, जब यूट्यूब हो गया, व्हाट्सएप हो गया, तो दो सेकंड के लिए देखिए उनका लोगो दिखता है, उसको Splash Screen बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आपको इसका एडवांस वाला वर्जन चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, नीचे कॉन्टैक्ट नंबर भी मेरा दिया हुआ है। उस एडवांस फंक्शन में आपको Splash Screen मिलेगा, Navigation Bar मिलेगा, फिर Admob के एड्स इंटीग्रेटेड मिलेंगे। उसके बाद में इसके अंदर आप एक्स्ट्रा और मतलब एक दो लिंक भी और पेस्ट कर पाओ एक ही साथ में, वो भी फंक्शनैलिटी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। और आपके हिसाब से अगर आप कुछ customise करवाना है तो वो भी आप मुझे करवा सकते हैं। उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है। प्लस लास्ट में इस पूरे जो जो इस वीडियो में बता रहा हूँ इस एप्लीकेशन के बारे में, इसका Source Code भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, बट इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा क्योंकि मैं कहीं ना कहीं बीच में आपको बता दूंगा Source Code मैंने कहाँ प्रोवाइड किया हुआ है, क्योंकि उसके लिए आपको मैं एक लिंक बस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो उसके लिए आपको लास्ट तक इस वीडियो को देखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैं बीच में कहीं भी कभी भी बता सकता हूँ। चलिए खैर फिलहाल इसको मैं बंद कर देता हूँ और सबसे पहले हम काम करेंगे, अगर आपने android studio इंस्टॉल कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, अपडेटेड वर्जन रखिए। मैंने भी अभी जस्ट अपडेट किया इसलिए थोड़ा सा हैंग हो रहा था, वैसे खैर सबका पीसी हैंग होता है वो तो ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आप सबसे पहले मतलब स्टेप, जो फर्स्ट स्टेप आपको लेना है वो ये है कि आपको फायरबेस से अपना अकाउंट बना लेना है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि फायरबेस से ही मैं मतलब कंट्रोल कर रहा हूँ webview एप्लीकेशन, यानी कि हमारा सर्वर की जगह ये फायरबेस हमारा काम करेगा, ठीक है। तो सिंपल करना कुछ नहीं है, आपको firebase.com पे जाना है यहाँ पे, या फिर इसका लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। firebase.com पे जाना है, अपना अकाउंट बना लेना है, या फिर सीधा साइन इन पे क्लिक कर दीजिएगा, गूगल से ऑटोमेटिक साइन इन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा, आपको ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ डालना है, मैं यहाँ पे फ़िलहाल डाल दे रहा हूँ webview, ठीक है। और ये मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, yes okay okay create a project, ठीक है। ये सबसे मतलब सबसे पहले आपको फायरबेस का अकाउंट मैं इसलिए बोल रहा हूँ बनाने के लिए क्योंकि हम लोग Notification वगैरह सिस्टम भी हम लोग फायरबेस से सब कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ये, मतलब एक तरह से हमारा एडमिन पैनल आप कह लीजिए। जब तक ये मतलब प्रोग्रेस हो रहा है तब तक आप अपना android studio ओपन कर लीजिए। android studio ओपन करने के बाद आपको android studio में प्रोजेक्ट को ओपन तो करना आता ही होगा, मतलब जो मैं Source Code आपको दूंगा उसको ओपन करना तो आपको आता ही होगा। देखो दोस्तों, जो मैं Source Code आपको दूंगा, ठीक है, वो आपको क्या मतलब Source Code को वैसे तो जिप फाइल में होगी, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा रहेगा वो Source Code, ठीक है। और उसको एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ऐसा प्रोजेक्ट आप मतलब ये Source Code है, ऐसा डाउनलोड होगा, इसको पहले आपको एक्सट्रैक्ट करना है, उसके बाद में आपको मतलब एक ऐसा फाइल बन जाएगा। उसके बाद में आपको ऐसा नहीं कि आपने यहाँ से कोड कॉपी किया एंड फिर android studio में पोस्ट मतलब पेस्ट कर रहे हो, कॉपी पेस्ट वैसा नहीं करना है बिल्कुल भी। वैसा करोगे तो आपको एरर्स आएंगे और बहुत ज़्यादा एरर्स आएंगे। तो सिंपली इसको ओपन कैसे करना है मैं आपको वो बता दे रहा हूँ। आपको यहाँ फाइल में जाना है, जो android studio का ऊपर फाइल, वैसे मैं मैक यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग का एक्चुअली अगर आप विंडो यूज़ करते हो तो यहाँ पे ऑप्शन दिया रहता है, खैर मेरे यहाँ पे ऊपर दिया हुआ है। फाइल में जाना है, यहाँ पे आपको ओपन पे क्लिक करना है। ओपनिंग ओपन पे क्लिक करने के बाद जो आपने Source Code डाउनलोड किया है तो उसको आपने एक्सट्रैक्ट कर लेना है। सबसे पहले तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको ये जो बिल्ड डॉट ग्रेडल दिख रहा है इस पर डबल दो बार क्लिक करना है तो ये ओपन हो जाएगा। यानी कि मैंने वैसे ओपन कर लिया है इसलिए मैंने डबल बार क्लिक नहीं किया, तो प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसमें बस आपको चार चीज़ें करनी है आपको खुद का एप्लीकेशन बिल्ड करने के लिए। लोगो चेंज करना है, एप्लीकेशन का नेम चेंज करना है, फायरबेस से कनेक्ट करना है, और चौथा पार्ट है आप इसमें पैकेज पैकेज आईडी चेंज कर सकते हो, ठीक है।
पैकेज आईडी के बिना वैसे तो आप आ, मतलब इसे डाल भी नहीं पाओगे प्ले स्टोर पे। सबसे पहले हम पैकेज आईडी वाला ही काम करते हैं, ठीक है। तो आपको पता ही होगा पैकेज आईडी अगर आपने इसके पहले अगर यूज़ नहीं किया तो चलिए अलग बात है, वैसे मैं इस वीडियो में बता ही दे रहा हूँ। खैर इसको पहले बंद कर देते हैं, बहुत डिस्टर्ब कर रहा है असिस्टेंट। हम्म और हाँ, अगर ये आपको दो फाइल नहीं दिख रही है android studio में तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको एंड्रॉयड पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में ग्रेडल स्क्रिप्ट्स पे जाना है, ग्रेडल स्क्रिप्ट्स में बिल्ड डॉट ग्रेडल, यहाँ पे दो दिए हुए हैं, पर यहाँ पे जो मॉड्यूल लिखा होगा ना जो ब्रैकेट में, उस मॉड्यूल वाले फंक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको सिंपल यहाँ पे फाइंड करना है कि पैकेज आईडी यानी कि एप्लीकेशन की आईडी कहाँ पे है। तो इस मतलब सामने आपको दिख जाएगा यहाँ पे पैकेज आईडी। अब ये जो पैकेज आईडी है यही आपके एप्लीकेशन का आईडी होगा, यानी कि जब आप प्ले स्टोर पे डालोगे, अगर आप सीधा बिना इसको चेंज करे डालोगे तो प्ले स्टोर पे नहीं डाल पाओगे, क्योंकि ऑलरेडी इस पैकेज आईडी से प्ले स्टोर पे प्रोजेक्ट होगा। वैसे आप देख लेना है कि नहीं, अगर मैं हटा देता हूँ तो अच्छी बात है। <clears throat> वैसे मैं इसको चेंज कर देता हूँ। जब भी आप यहाँ पे कुछ भी चेंजेस करते हो तो आपको सिंक नाउ पे क्लिक करना पड़ता है, वो भी बताता हूँ कहाँ पे करना पड़ेगा। कॉम डॉट, यहाँ पे मैं फ़िलहाल डाल रहा हूँ meratemplate या फिर webview, मतलब जो भी आपको पैकेज आईडी डालना है यहाँ पर आप अपने मतलब अगर आप webview समझो आप कोई अच्छा वेबसाइट डाल रहे हो तो उसका टैग वगैरह यूज़ कर लीजिए, ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है, क्योंकि प्ले स्टोर पे सर्च लिस्ट में जल्दी आता है। फिर सिंपल यहाँ पे आपको सिंक नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। सिंक नाउ पे क्लिक करोगे तो एक छोटा सा एरर आएगा, मतलब पॉसिबिलिटी है कि मेरे पीसी में ना आए बट आपके पीसी में आएगा ज़रूर, ठीक है। जब आप ये सिंक मतलब पैकेज आईडी जब ये चेंज होता है तो हमारा जेसॉन फाइल भी चेंज हो जाता है। खैर मुझे नहीं आया बट आपके पीसी में पॉसिबिलिटी है कि आ सकता है, ठीक है। जब आपने पैकेज आईडी चेंज कर दिया तो इस पैकेज आईडी को हमें फायरबेस से कनेक्ट करना है, ठीक है। तो फायरबेस से कनेक्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जैसे हमने स्टार्टिंग में फायरबेस हमने हमने अपना पहले एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया, वहाँ पे हमको सिंपल एंड्रॉयड पे जाना है, यहाँ पे हमें अपना पैकेज आईडी डाल देना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि हमारा जो एप्लीकेशन है, मतलब जो हम android studio में बना रहे हैं, वो फायरबेस से कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पहले इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ओके, एंड uh, अब मैं इसे पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, ओके, webview, ये डालने की यहाँ पे कुछ ज़रूरत नहीं है। uh, हाँ, लेकिन अगर आप इसमें गूगल लॉगिन वगैरह रखते हो तो ये डालने की ज़रूरत पड़ती है, फ़िलहाल तो नहीं है, हमने डाला नहीं अभी इसमें Google login. Simple registered app पे क्लिक करना है और उसके बाद में आपको एक जेसॉन फाइल मिलेगी, यस, इसे डाउनलोड कर लेना आपको, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद सिंपल यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करना है एंड यहाँ पे नेक्स्ट क्लिक करना है, बस कंटिन्यू टू कंसोल। और ये जो फाइल है इसको शो इन फोल्डर पे क्लिक करना है, इसको आपको कॉपी कर लेना है और जो मैंने आपको source code दिया है उसके अंदर ऐप नाम का फोल्डर होगा, यहाँ पे आपको पेस्ट करना है, ठीक है।
पेस्ट करने के बाद पुराना वाला, पुराने वाले से एक्चुअली आप रिप्लेस कर दीजिए इसको। याद रखिए ये एक ही फाइल होनी चाहिए। अगर आपने समझ के चली कि यहाँ पे एक और फाइल पेस्ट कर दिया वो सर्विसेज डॉट वन हो गया, ठीक है, तो ये वाली पुराने वाली फाइल को डिलीट करना, उसके बाद ही पेस्ट करना ज़्यादा बेस्ट रहेगा। नाम रीनेम, इसका नेम भी एकदम एग्जैक्टली ऐसा ही होना चाहिए। तो ये फाइल रिप्लेस करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल यहाँ पे आपको android studio में आना है। ओके, हमने पेस्ट कर लिया। अब हमें इसका एप्लीकेशन का नाम चेंज करना है, यानी कि हमने अब हमारे एप्लीकेशन को फायरबेस से कनेक्ट तो कर लिया है, पर अभी हमें इसका नाम चेंज करना है, वैल्यू स्ट्रिंग, और ये रहा हमारा एप्लीकेशन का नेम। आप देख सकते हो जो मैं कर रहा हूँ बस इतना ही करना है आपको, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। Web view, okay done. उसके बाद में आपको यह हमने एप्लीकेशन का नेम चेंज कर लिया, लोगो चेंज करना है, अब बस लोगो कैसे चेंज करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल यहाँ पे न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इमेज असिस्ट का ऑप्शन आएगा, ठीक है। नहीं आ रहा होगा तो मुझे कमेंट करके बता देना, उसका एक दूसरा सोल्यूशन भी है, वैसे आ जाता है। इमेज असिस्ट पे जाएंगे और यहाँ से अपने एप्लीकेशन का लोगो चूज़ करेंगे। लोगो चूज़ कर लीजिए, यहाँ पे यहाँ पे जो, यहाँ पे दिख रहा है फोल्डर का सिंबल, इस पर क्लिक करके अपना लोगो चूज़ कर लीजिए। नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। फिलहाल मैंने ऐसा कुछ लोगो बनाया नहीं है, वरना मैं यहाँ पे क्लिक करके लोगो वगैरह पेस्ट कर सकता था। फिलहाल मैं लोगो नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है। ओके, <coughs> हमने एप्लीकेशन का नेम चेंज कर लिया, लोगो चेंज कर लिया, फायरबेस से कनेक्ट भी कर लिया इसको, ठीक है। अब इसे रन करके देखते हैं रन करता है या नहीं। बस इतना ही करना है आपको, ये एप्लीकेशन आपका रेडी है। अब आप पूछोगे कि इसके अंदर हम लिंक कहाँ डालेंगे, तो मैं आपको अभी बताता हूँ कि आपका जो लिंक है वेबसाइट का वो कहाँ डालना है, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। वेट कीजिए, पहले हम देख लेते हैं इसे रन करके रन हो भी रहा है या नहीं। अगर आप लोग कुछ ज़्यादा ही फास्ट पीसी वगैरह यूज़ करते हो तो, तो अच्छी बात है, आपका जल्दी फास्ट होगा। ओके यस, देखते भी रन हो रहा है या नहीं हो रहा है। हम्म, शायद रन नहीं होगा। ओके ठीक है, ये रन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने यहाँ पे अभी कनेक्ट नहीं किया है जेसन फाइल को, तो पहले उसे कनेक्ट कर लेते हैं हम, क्योंकि इसमें यूज़ कर रहे हैं क्लाउड फायर स्टोर को, तो अभी हमने जो मतलब लिंक वगैरह ऐसा कुछ पेस्ट किया ही नहीं तो वो ओपन क्या होगा, मतलब लिंक तो एटलीस्ट होना चाहिए ना। क्रिएट डाटाबेस, ओके। वैसे आप टेस्ट मोड पे क्लिक करोगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, अगर आप प्रोडक्शन मोड पे क्लिक करना चाहते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। हम डायरेक्टली प्रोडक्शन मोड पे, अ, मतलब मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ, सिंपली प्रोडक्शन मोड पे आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ओके इनेबल, हम्म, ओके हो रहा है। उसके बाद में हमें यहाँ पे लिंक पेस्ट करना है।
हम्म रूल्स में जाके एक बार हमें चेक करना है ये। हाँ, यहाँ पे आपको छोटा सा चेंज करना है, जो ये फॉल्स लिखा है ये यहाँ पे बस ट्रू लिख देना है। क्यों और किस लिए कर रहे हैं ये ज़्यादा पूछने की ज़रूरत नहीं है आपको, बस सिंपल इसको यहाँ पे बस आपको ट्रू कर देना है, बस बाकी कुछ नहीं। और यहाँ पे जो है डाटा, यहाँ पे हमें एक कलेक्शन आईडी बनानी है जिस पे हमें लिखना है वेबसाइट। ओके, नेक्स्ट, या सो आप लोग देख सकते हो दोस्तों, डॉक्यूमेंट का जो नेम है वो यूआरएल रखना है और यहाँ पे फील्ड और वैल्यू इसके डालें W W dot Google dot com. अगर अब देखिए, अब मैं विदाउट एनी अपडेट, जैसे मैंने गूगल डॉट कॉम यहाँ पे डाला है, हमारा W W dot Google dot com successfully run कर रहा है। अब हम इस लिंक को यहाँ से चेंज करेंगे बिना android studio में कुछ छेड़खानी किए। अब मैं यहाँ पे डालता हूँ यूट्यूब डॉट कॉम। ओके, ये मैंने पेस्ट कर दिया और ये मैंने अपडेट कर दिया। ठीक है, आप लोग देख सकते हो दोस्तों लिंक चेंज हो चुका है। तो इस तरह करके आप लिंक चेंज कर सकते हो। जब भी आपको कुछ नया डालना हो या कुछ अदर लिंक डालना हो तो आप बिंदास डाल सकते हो, यहाँ से चेंज कर सकते हो। ठीक है, अब इसके अंदर हम लोग बहुत सारे features ऐड कर सकते हैं, जैसे Notification सिस्टम, Splash Screen और भी ऐसे छोटे मोटे बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों। ठीक है, तो वो एडवांस लेवल का हो गया। <coughs> अगर इस वीडियो में मुझे अच्छे लाइक्स मिले तो ज़रूर मैं उसका नेक्स्ट पार्ट भी बनाऊंगा और इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा। ठीक है, अब बात आती है कि इसका Source Code कहाँ पे। Source Code अगर आपको चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिए, लिंक चेक कीजिए, उस लिंक पे जाइए और वहाँ से आप इस Source Code को डाउनलोड कर पाएंगे सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में।